ईक बड़ी सुन्दर गथा याद आई भागवत में है एक बार ब्रामाजी के पास नारज जी पहुँचे नारज जी ब्रमाजी के पुत्र है मानसिक पुत्र सoryश्टी के प्रार्म में ब्रमाजी ने मानसिक पुत्र पैदा किये थे चत्रकुमार, चारकुमार, नारजी, दस माहाजन, इत्यादी रिशी, यह सम्मानसिक पुत्र, शत्रूपा और मनु से जो संताने पैदा हुई, यह मैथन क्रिया से पैदा हुई, इससे पहले ब्रह्माजी ने काफी चेश्टा की संसार को फुल्फिल करने की, भर देनी की संतानों से, मानसिक रूप से, लेगिन उससे असंबव रहा, हो नहीं सका कुछ, कुछ पैदा हुए, ज्यादा नहीं, तो फिर महाजन है, उन्होंने स्रश्टी को आगे बढ़ाया, बच्चे पैदा किये, लेगिन प्रथम जो मैथन क्रिया से, संतान पैदा हुई, वो मनु और सत्रूपा से हुई, देहुती मनु और सत्रूपा की बेटी थी, जो मैथन क्रिया से उत्पन हुई, और भी ये दक्ष महाराज के पुत्र हुए, दक्ष महाराज से बहुत संताने उत्पन हुई, शंकर भगवान से, ऐसे सरश्टी के महाजनों से संताने आगे चली, देहुती माता, कपिल देव भगवान, जो 24 अवतारों में एक अवतार गिने जाते हैं, उनकी माँ है, वो सत्रूपा और मनु की बेटी है, भागवत्तम में इसका वर्णन है कि मनु और शत्रूपा से मैथुन क्रिया करने से, ये जो हम लोग सब आगे, आए, मैथुन क्रिया प्रारंबुई, और बच्चे पैदा होने लगे, इससे पहले ब्रह्मा जी मानसिक रूप से पुत्र और जो भी कुछ पुत्रियां अपने मन से पैदा कर देते हैं, चुटकी बजा के, चत्रूकुमार ब्रह्मा, नारज जी एक बार ब्रह्मा जी के पास चले गए, और कहने लगे, पिता श्री, आप तो सदेव ध्यान में म इता श्री बात ही ऐसी है, मुझे उलजन में डाल दिया, मैंने देखा कि प्रत्वी लोग पर एक द्वार का पुरी है, जो समुद्र के बीचों बीच बसी हुई, शुर्ण द्वार का है, सोनी की बनी हुई, उसमें ये योगी पुरुस रहते हैं, कृष्ण नाम के, उन्ह के हजारा हजारा रानिया हुई है, एक राजार चित्र केतु थे, उनके एक करोर रानिया थी, तो ये कौन सी हाज श्री की बात है, अगर कृष्ण नाम के योगी पुरुस ने सोलह जार एक सौाट रानिया रख रख किये, नारज जी ने कहा, नहीं पिता श्री, बात ये न 16108 रानियों के साथ में, वो योगी कृष्ण 16108 जगे प्रगट होता है, और एक समय में, और अलगला मुद्राओं में, किसी रानी के हाथ से भोजन कर रहा है, किसी रानी के साथ में बैठा है, किसी रानी को आलिंगन कर रहा है, किसी रानी की बेनी गूत रहा है, किसी रा अगलाग मुद्राओं में एक समय में 16 अज्जार एक साथ कृष्ण बन के प्रगट होते हैं मैंने ये बड़ा आश्चरिय देखा मैंने तो कानों से सुना भी नहीं है ऐसा आश्चरिय आखों से देखना दूर है तो ब्रह्माजी को थोड़ा सा चटका लगा कि क्या कह रहा ह हो नारत ऐसा कोई भी मेरे ब्रह्मांड का सबसे स्रेष्ट योगी अपने शरीर को और आठ जगे विवाजित कर सकता है यानि एक साथ नौ सरीर में प्रगट हो सकता है एक स्रेष्ट ग्रेट योगी ग्रेट मिश्टिक लेकिन तुम कह रहे हो यह बात तो कोई योगी पु यह कर सकता है तुमने तो मुझे भ्रह्म में डाल दिया क्या वो नारायन तो नहीं है लेकिन ठीक है मैं इसकी परिक्षा लूँगा मैं तुम्हारी बात सुनकर के ब्रह्मित हो गया हूं मुझे खुद जाना पढ़ेगा और ब्रह्माजी द्वारे का माही चत्रमु की ब्र परिश के दर्शन करने आया हूं जाकर बोलो कि तुम्हारे दर्शन करन तुमको मिलने के लिए ब्रह्मा आया है मैं वो योगी पुरुष से मिलने आया हूं मैं बात तो करूं जरा कि वास्ताव में बात क्या है मैंने दर्शन सब्त बोला लेगी दर्शन करने नहीं मिलने ही आये ब्रह्मा जी तो दर्शन सब्त को अटा दीजिए द्वारपाल ने कहा कि ठीक है मैं जाकर कि द्वारकदीश को सूचना देता हूं कि आप मिलने आए हैं द्वारकदीश की जै हो क्या बात है प्रहरी भगवान आप से मिलने के लिए ब्रह्मा जी आये हैं दर्वाजे पे खड़े हैं कौन से ब्रह्मा हैं दास का अपराद क्षमा करें मैं ये तो पूछना भूल गया कि आप कौन से ब्रह्मा है जाओ पूछ कर आओ तो द्वारपाल ने आके ब्रह्मा जी को पूछा कि द्वार का दीश पूछ रहे हैं कि आप कौन से ब्रह्मा है तो ब्रह्मा जी को बड़ा गुस्सा आया क्रोधित हो गए क्या कौन से ब्रह्मा है क्या मेरे अलावा कोई और भी ब्रह्मा है अरे इद्वारपालों की तो अकल ऐसे ही छोटी होती है ठीक है इदर आओ जाकर द्वार कदीश को बोलो कि सनत कुमार चत्र कुमारों की पिता श्री चत्र मुकी ब्रह्मा आए ठीक है द्वारपाल ने जाके बोला कि भगवान चत्र मुकी ब्रह्मा आए चत्र कुमारों की पिता श्री ओओ उन्हें सम्मानपूरों के अंदर लाओ भगवान का ब्योहार परम व्योहार है परमिश्वर है उनका व्योहार भी परम है वो उन्होंने व्योहार किया ब्रह्मा जी को अंदर बुलाया और खड़े हो गए अपने आसन से हाथ जोड़ करके आईए ब्रह्मा जी आसन ग्रहन कीजिए ब्रह्मा जी तो गुस्थे में थे मैं आसन तब तक ग्रेंड नहीं करूँगा मैं आसन जब तक ग्रेंड नहीं करूँगा मैं आसन तब तक ग्रेंड नहीं करूँगा जब तक तुम मुझे ये नहीं बता दो कि तुमने द्वारपाल से क्यों पूछवाया कि कौन से ब्रह्मा आये क्या मेरे सिवा कोई और ब्रह्मा भी है भगा अंसरी कृष्ण मुस्करा ऐसे ही मुस्काते है मुस्करा ने लगे कहने लगे बस ब्रह्मा जी इतनी सी बात के लिए इतने गुसा कर रहे हो पूछना ही चाहते हो तो मैं अवश्य बतला दूँगा मैं पूछना ही चाहता हूँ मैं जानना चाहता हूँ कोई और भी ब्रह्मा है बड़ी बेज़जिती करते हैं दूसरे की दरवाजे पाये हो एक कि कौन से ब्रह्मा आए ठीक है ब्रह्मा जी मैं आपको अवश्य इसका जवाब दूँगा बगवान ने अपना योग हात खेलाया हवा में और ये दूसरे ब्रह्मा वा प्रगट होाँ ये ब्रह्मा की दस मुक थे और अगले किशन एक ब्रह्मा और प्रगट होगे जिनके सव मुक थे ब्रह्मा ब्रह्मा ओं को इशारा मिल गया अन्हम तुम्ह मांडों के ब्रह्माओं को इशारा मिल गया द्वार का पुरी महाने का ये दिब लिला है मुर्ख कैसे समझेगा अवजारमती मामुमूधा मुर्ख लोग कैसे समझेंगे इसको भगवान की दिब लिला भगवान की भगवान ने निमंत्रित आमंत्रित किया आवान किया तो ब्रह्मा आने लगी तो वह सो मुक्वाले ब्रह्मा आए और हजार मुक्वाले ब्रह्मा आए और दसजार मुक्वाले ब्रह्मा आए और एक लाख मुक्वाले ब्रह्मा भी वहाँ आए और भागत में शुक्दे गुस्वामी जी कह रहे हैं कि एक करोड मुख वाले ब्रह्मा भी वहाँ पर आके उपस्तित हुए और सभी ब्रह्मा अपने अपने पार सदों के साथ हंसों के ऊपर बैठ कर आए और हंसों से उतर कर भगवान की अस्तुति कर रहे हैं गोविन्द हम आधिपुर्श्वम तमा आम भजामी ए गोविन्द आधिपुरुष्ट नारायन हम आपका भजन करते हैं यह अनंत ब्रह्मा को देख करके यह चत्रमु की ब्रह्मा की हालत तो बेकार हो गई गव्रा उठे और गिर्गरान लगे और मूर्चित होगे मूर्चित होगे भगवान स्री कृष्ण के चरणों में गिर गए भगवान ने सभी ब्रह्मा की अस्तुति की ब्रह्मा को जाने का आदेश दिया कोई नहीं है इस समय ब्रह्मा जी मूर्चित पढ़े हैं चरणों में चत्रमु की ब्रह्मा बगवान ने कहा ब्रह्मा जी उठो ब्रह्मा जी गोहुश आया और उठे हाथ जोड़े गिरगड़ाते कापते हुए ये क्या ये जो मैंने अभी देखा ये बिभिन ब्रह्मा और हजार लाग करोड़ों मुखों वाले ये क्या सत्त है बगवान ये मेरी आखों का ब्रह्म है ये भी मुझे बतला दीजिए ये सत्त है ब्रह्मा ब्रह्मा जी ये सत्त है ये परम सत्त है ये बहुत तिक सरश्टी में बड़े बड़े ब्रह्मांड है जापर मुझे ब्रह्माओं के आवशक्ता होती है सरश्टी करता चौरा सिला की योनियों को रचने वाला ब्रहमा ये ब्रहमांड जिसमें आप रह रहे हैं सबसे चोटा ब्रहमांड है इसमें मुझे चत्रमुकी ब्रहमा की आवश्यक्ता पड़ती है तो आप हैं बाकी और भी ब्रहमांड है जहां कि यह मुझे हजार मुक्वाला लाख मुक्वाला और दस लाख मुक्वाला और एक करोर मुक्वाला भी ब्रहमा चाहिए यह बिस्तार वाले ब्रहमांड है तो आप इसमें इतना शोक मत करिए मैंने पुछवाया दौारपाल से वो ठीक ही पुछवाया कि कौन से ब्रह्मा आये क्या चत्रमुकी या सो मुकी या जार मुकी ताब इतने आग बवुला हो गए तो यह ब्रह्मा जी ने बहुत पश्चाताप किया गिड़ गड़ाए प्रार्थना की कि मुझे मेरा अपराज महान अपराज ख्षमा कर दो एक अपराज मैंने आपका जब किया था जो आप पांच वर्ष की अवस्ता में बच्छों के बच्छी चराने जाती थे बन के अंदर ब्रिंदावन तो मैं आपके बच्छी और ग्वालों को चुरा के ले गया था एक अपरात तो मैंने वो किया था और ये और एक महान अपरात कर बैठा में मुझे क्षमा कर दो और मुझे क्यों ब्रह्मा के पद पर बिठाया है वो रजोगुनी पद है मुझे तो कोई कही चोटे मोट एक घर में या परत्वी लोग पर जनम दे दो ब्रज के अंदर जनम दे दो कुछ नीच परिवार में भी जनम दे दो मैं आपका भजन करूँगा मैं आपसे अलग हो गया हूँ मुझे ब्रह्मा का पद भी नहीं चाहिए भगवान तो सब की इच्छाय पूर्ण करते है अईसे ब्रह्मा जी की इच्छा पूर्ण की है उन्होंने वह अगली कथा आगे जाती है लेकिन भगवान ने कहा कि यह कलपादो विश्रजाम्यम तो यह बार-बार सर्ष्टी होती है प्रला होती है ब्रह्मिज होती है अनंत बैकुंट जगत है परमधाम मेरा धाम नेतद भास यते सूरियों ने श्वशांग को मैं इनमें नहीं हूं मैं आलग हूं इनसे यह सब मेरी रचना है फिर भी मैं इससे अलग हूं मैं सब प्राणी मात्र के इर्दय में हूं फिर भी मैं उनके अंदर नहीं हूं परमात्मा सरुप से मेरे अंश एक्सपेंशन पार्टली इंकार्निशन विष्णू शिर्दक्षाई विष्णू सब प्राणी मात्र के इर्दय में हैं मैं फिर भी अलग हूं मेरी योग शक्ति तो देख अर्जुन मेरा योगम एश्वर्यम योग का एश्वर्य तो देख अर्जुन अवजारंती माम मूढा मानुसिं तनुम आशितं परम्भावम एजानंतो मंभूत महेश्वरम ये मूर्क लोग नहीं जानते हैं कि ये मेरा जो शरीर है ये लगता तो मनुश जैसा है जैसा शरीर में मनुश है मैंने मनुश को भी ऐसा शरीर दिया जो मेरा खुद का शरीर है फिर भी ये लोग मुझसे नफरत करते हैं मुझे नकारते हैं मुझे नहीं जाननी की कोशिश करते हैं इतनी मूर्चा में जीवन जीते हैं अवजानंती माम मूढा मानुसिं तनुम आशितं क्योंकि मैं मनुष्य जैसे शरीर में ही मैं भी रहता हूं मेरी सुप्रीम कौशेसदेस कोई है इस संसार में जिसकी भावना परम भावना हो सुप्रीम कौशेसनेस या कौशेसनेस लोग तो consciousness में भी नहीं है unconscious जीवन जी रहे हैं मूर्चा में जीवन जी रहे हैं फिर supreme consciousness कैसे हो सकते हैं सुपर consciousness भी नहीं है सुपर consciousness में भी परमात्मा विश्णु आते हैं शिरदक्षाई विश्णु गर्बदक्षाई विश्णु माहा विश्ण ब्रह्मा जी ने अस्तुति की है भगवान की यचक्षोर एस सविता सकल ग्रहनम राजा समस्त सुर्मूर तीर अशेश तेजव यश्च आज्या भ्रमती संभित काल चक्रो गोविंदमादि पुरसं तम आहाम भयामी यह चक्षोर एस यह यूनिवर्सल भगवान का विराथ सरूप है इस कि आरिजिनल सरूप नहीं है मानुसम सरीर नहीं है व्यक्तिकत रूप नहीं है यह यूनिवर्सल फाव है भगवान की क्योंकि इसके अंदर भी तो भगवान बिशनु बैठे है जैसे आपका शरीर है उसके अंदर आप खुद बैठे है आपके आत्मा के अम्दर भी परमात्मा आए ये भी भगवान का एच्छेतर है यहां भी भगवान है तब यूझी यूनिविर्स के अंदर भी भगवान है यूनिवर्सल फॉम भगवान कहती है कि जो सूरिया है ये मेरा एक नेत्र है इस विराट रूप के अंदर इस सूरिय के सामने सारे देवता लोग सुर्मूर्तीर अशेश देज़ाओ देवता लोग भी फीके पढ़ जाते हैं चंद्र तारे सब फीके पढ़ जाते हैं ये सारे ग्रह ब्रस्पती शनी बुद्ध मंगल इत्यादी सब फीके पढ़ जाते हैं निश्टेज हो जाते हैं यह मेरा एक नेत्र मात्र है यूनिवर्सल फॉम में ऐसे अनंत यूनिवर्सल शरीर है भगवान के विराठ स्वरूप इनमा अनंत चक्षू है भगवान के भगवान के ब्रह्मा जी अस्तृति करते हैं कि हे गोविंद आपके विराठ स्वरूप के चक्षू सूर्य के सामन सारे देवता फीके पढ़ जाते हैं, सारे घ्रै नक्षत्र फीके पढ़ जाते हैं यचक्षूर एस सविता सकल ग्रहमं, राजा समस्त, सारे राजा, ब्रह्मांडो की, सब फीके पढ़ जाते हैं राजा समस्त सुर्मूर्तीर अशेश्टेजव यश्य आज्या भ्रमती संब्रित काल चक्रों और इसमें वास कर रहे हैं भगवान विश्णू के आज्या से सारा काल चक्र घुम रहा है सारा युनिवर्स घुम रहा है सुचारू रूप से हम जिन्दा है हमारा प्लानेट जिन्दा है उनकी इच्छा से संब्रित सर्वेंट की तरह काल ये कर रहा है सारा ब्रह्मान अपनी इस्थिती में रह करके यच्यक्षोर एस सविता सकल ग्रेनम राजासमस्त सुर मूरतीर अशेशुते जाओ यश्याज्या भ्रमती संब्रित कला चक्रो गोविंदमाधि पुर्षं तमाहाम भयामि ए गोविंदमाधि हम आपकी हस्तुति करते हैं आपको बस्ते हैं ब्रह्मा कह रहे हैं नहीं जानते मेरी सुप्रीम कैस्थनेस को मेरी परम्भावना को ये मूर्ख लोग ये मूर्छित लोग ये अज्यानी लोग नहीं जानते हैं, कि मैं कौन हूँ, मैं भी मनुष्य जैसे शरीर में रहता हूँ, दो ही सुन्दर मेरे हाथ हैं, दो पेर हैं, दो नेत्र हैं, शीज पर मोर मुट है, हातों में मुरली है, जिस मैकसिकन लोग मुरली बजाते हैं, और भी अनेक मुरली बजाते हैं, उनके हातों में भी मुरली है, उनके भी हातों में दस उंगलिया हैं, पाओं में दस उंगलिया हैं, सेम डिक्टो कौपी मनुष्ट का शरीर है उनका अपनी शरीर के जैसा ही ये मनुष्ट को शरीर दिया खुश हो करके ये चौरा सिलाख यौनियों में हो करके निकल रहे हैं अब इनको एक मेरा जैसा है शरीर में प्रदान करूं तो मुर्क लोग इस बात को नहीं पैचानते हैं और कहते हैं कि अरे ये कोई राजय के पुत्त्र होगा या कोई योगी पुरुष होगा हम क्यों पूजा करें हम क्यों उनका नाम जब करें आए चले गए कितने आये हैं, कितने चले गए राम हुआ लच्वन हुआ कृष्ण हुआ बर्राम ये समरायाओं के बेटे रहे होंगे या कोई मान पुरुष रहे होंगे अच्छे काम किये होंगे ये बगवान कृष्ण के वाक्यों को मूर्क लोग नहीं जानते कि बगवान क्या कह रहे हैं और बहुत से कहेंगे कि नहीं वो निराकार है बहुत से नहीं तुम निराकार का बजन करो तुम देवताओं का बजन पूजन करो वो मना नहीं कर रहे तुम बूत पेतों का पूजन करो बगवान बना नहीं कर रहे लिए भगवान के वानी को भी तलवार लेके काट देने वाले मूर खुलो तयार है फिर कहते हैं कि हमने गीता पर भाष्ट लिखा है गीता की हमने कॉमेंटरी दी है हम फिलोसपर हैं हम डिगरी हॉल्डर हैं कितने खिताब हमने जीते हैं हम बिद्बान है शास्तरा र॥ शास्तरों के हम इलाटरेंड है प्रकाश्मान हो गए हैं हजज्जारो लाक हो हमारी शिश्ष है अब हम गीता पर कॉमेंटरी लिखेंगे गुरुजी की कॉमेंटरी जूटे गुरुओं की आडमबरियों की, मूर्खों की, मूर्चितों की ऐसे लोगों की वैक्षाओं की वैलू नहीं, बल्कि पॉर्जन हो गीता के अंदर भवान ने कितने सरल लिर्दे से सभी बात कही हैं हम सब से, अरजुन के मात्यम से के मूर्चित लोग मेरी परम भावना को नहीं पहचानते मैं परमेश्वर हूँ परम भावना परमेश्वर के पास होती है और परमेश्वर से मिलना है तो उस भक्त को भी शुद्दतम भावना पर जाना पड़ता है तब कहीं मिल पाता है परमदाम में जाने वाले की भावना भी परम होनी चाहिए, इतना उंचा लेबन होना चाहिए, तब वहां पहुच पाता है बगवान के इस्तान को तो कोई नहीं ले सकता है इन बगवान के चरणों में तो बैठ सकता है बगवान को आलिंगन तो कर सकता है बगवान से बारतालाग तो कर सकता है बगवान को जल अर्पन तो कर सकता है कर सकता है ले मूर्चित लोग कैसे करेंगे वो तो जानते ही नहीं अपने आपको भी कि हम कौन है अपने आपको जान जाए है तो जैस चैतन मा पुरुजीन कहा कि जीवरो स्वरूप है नित्ट कृशन दास इस जीव का स्वरूप नित्ट कृशन का दास बने रहने में इसका ये असली स्वरूप है और हम देख ते हैं अपने रूप को शीषे में कि हम ये हैं बड़े रूपुआन हैं ऐसी हमारी मूछे हैं ऐसी दाड़िया हैं चोड़े कान हैं ये रूप नहीं है आपका आप सोचेंगे ये मेरा हमारा रूप है नहीं ये तो शरीर का रूप है आप शरीर नहीं है आप आत्मा है आपका स्वरूप तो सचिदावंद है और सदेव कृष्ण का दास बना रहना आपका स्वरूप है इससे अन्यता नहीं फिर बड़ी बड़ी डिग्रिया लो फिलोसपर बनो या मनो वैज्ञानी बनो इससे भगवान समझ में नहीं आते नहीं उनके शास्त्रों पर सरद्दा होनी चाहिए उनकी वानी में सरद्दा होनी चाहिए ये बागुद गीता एज इट इस पांच जार तीन सो अर्ष पहले बगवान की मुखारविन से निकली वो आज चली आ रही है ये इस लोग जैसे थे वैसे के वैसे हैं एक शब्द भी इदर से उदर हो नहीं सकता करक्ष है क्योंकि ये कंठस्त है हज्जारों लाखों बगवान की भक्तों की कंठस्त है इसमें चेंज़ें नहीं कर सकता कोई गड़बर नहीं कर सकता वदमाशाम ये एजिटिज है बगवान की वानी है बगवान कह रहे हैं कि अवजानन्ति मा ममूडा मानुसिम तनुम आशिर्तम परंभावन अजानन्तो ममभूत महेश्वरम मेरा ये श्री विग्र है शरीर जिसमें मैं द्वापर में भी था ये महा इश्वर का शरीर है ये बहुत इक शरीर नहीं है बगवान स्री कृष्ण ये शुदा के आंगन में थे ये द्वार का दीश थे तो उनका शरीर हमारा जैसा नहीं था लगता तो हमारा जैसा था मनुश्य का शरीर जैसा लिए उनकी उनका शरीव ग्रह हमेशा इस्प्रिच्छल होता है आध्यात्मिक होता है इसलिए वो सदेव 16 वर्स के ही अवस्था में नजर आते थे द्वार का धीश बन करके 125 वर्स तक रहे है पाल लिलाएं भी करी वो शर शरीव रूप में रूप बना ले और शरीर आध्यात्मिक शरीर हो इस्प्रिच्छल बाड़ी पस ब्लड बॉंस का नहीं है लिए लिए लगता है इसा है कि हमारे जैसा ही है नंद देवकी के पुत्र बने नंद के घर पलते हैं वेदों के रिशियों ने कृष्णा बताए हैं वो ही शाम सुन्दर का नहीं आख कहाए हैं गोविंद तेरी जै जै गोपाल तेरी जै जै हे बागे भी हारी नंद लाल तेरी जै जै गोविंद तेरी जै जै गोपाल तेरी जै जै अव्यानंती माम मूढा मानुषिम तनु मासृतम परंभावम अजानंतो महमभूत महेश्वरम इस प्रकार से भगवान नी अरजुन को कहा कि ये मुर्चित लोग मुझे नहीं पहचानते क्योंकि मैं इनके जैसे इस शरीर में मनुष्य जैसे शरीर में ही रहता हूँ मेरा शरीर, मेरा औरिजिनल रूप गॉले का है और अमनुष्य का शरीर है ये भगवान का स्पीच्छल शरीर है और परम रूप वान है उनके रूप से किसी का रूप नहीं मिलता है उनके नेत्रों से किसी के नेत्रों नहीं मिलते है उनके रंग से भी किसी का रंग उनके शरीर के अंग प्रतंग और रंग ये बड़े अदूद है इसलिए उनको यहां भी द्वापर में भी जो कोई भी देखता था वो मोहित हो जाता था उनकी भक्ति वावना से इर्शा जलने से देखते थे उनके विरोधी हो जाते थे जरासंद, शिशुपाल, दंत्वक्र, कंस, इत्यार, जिन्होंने उनकी रूप के दर्शन की हैं, वो बड़े भागिशा लिया, उनका जन्म सफल हो गया, वो उनके धाम किवास ही बन गए, चाहे हो युदिष्टिर महराज हो,